आप सभी का <clears throat> बहुत बहुत नमस्कार। कंटेम्प्ररी Western Philosophy हम पढ़ रहे थे और दो थिंकर हमने पढ़ लिए हैं और उम्मीद करता हूँ आपने उनको समझा भी होगा। आंसर नहीं भेजे, that's a different thing. जैसा आपको समय मिलेगा आप भेज देंगे, मैं इतनी उम्मीद करता हूँ आपसे। तो आज हम थोड़ा सा आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं मूर और रसल के बाद। मूर और रसल के बाद जो आपके तीसरे थिंकर हैं। दूसरी बात, कल से हम कोशिश करेंगे लाइव क्लास के अंदर आने की। तो KIERKEGAARD एक एग्जिस्टेंस को मानने वाले फिलोसफर है, अस्तित्व को मानने वाले फिलोसफर है। What is the basic meaning of अस्तित्ववाद? KIERKEGAARD, नीत्शे, सार्त्र, हाइडेगर, ये वो फिलोसफर हैं जो अस्तित्व को मानते हैं। किसके अस्तित्व, किसके एग्जिस्टेंस की बात कर रहा हूं मैं? कौन सा एग्जिस्टेंस यहाँ पर बात किया जा रहा है? ये एक बड़ा क्वेश्चन है सर, कौन सा एग्जिस्टेंस, यहाँ कौन से एग्जिस्टेंस को माना जा रहा है? तो यहाँ पर जिस एग्जिस्टेंस की बात की जा रही है वो एग्जिस्टेंस है कौन सा? ये वो एग्जिस्टेंस है जिसके अंदर ये चीज़ समझाई जा रही है कि हम केवल और केवल मानव के अस्तित्व की बात करते हैं। हम केवल और केवल उसी अस्तित्व को मानेंगे जिसके कारण फिलॉसफी का अस्तित्व है, जिसके कारण ज्ञान का अस्तित्व है, जिसके कारण ज्ञान हो सकता है। अगर वो अस्तित्व नहीं होता तो शायद ज्ञान भी नहीं होता। हम उस अस्तित्व की बात करते हैं। तो यहाँ पर KIERKEGAARD, नीत्शे, सार्त्र, हाइडेगर, ये सब वो दार्शनिक हैं जिन्होंने मानव के अस्तित्व को माना। ये अगर इसका पीछे का बैकग्राउंड बताने की मैं कोशिश करूं आपको, तो ये एक ऐसा दर्शन है जो अचानक से बाहर आया, अचानक से, सडनली, झटके से बाहर आया, किसी को उम्मीद नहीं थी इसकी। इमेजिन कीजिएगा, अगर एक छोटी सी आपको एक कहानी सुनाने की कोशिश करूं मैं, इमेजिन कीजिएगा एक कहीं प्रोग्राम चल रहा है, 10-20 लोग, 50 लोग, 100 लोग बैठे हैं वहां पर और सब ज्ञान की बातें कर रहे हैं। ज्ञान ऐसे आता है, ज्ञान वहां से आता है, ज्ञान ऐसे आता है। अचानक से एक आदमी हाथ खड़ा करे, एक व्यक्ति हाथ खड़ा करे और पूछे, सर ज्ञान तो ठीक है, लेकिन अगर इंसान नहीं आता तो क्या ज्ञान आ जाता क्या? अगर इंसान नहीं आता तो क्या ज्ञान आ जाता? कौन पहले आया, ज्ञान या इंसान का अस्तित्व? कौन जरूरी है, ज्ञान या इंसान का अस्तित्व? ज्ञान खत्म हो जाएगा, वापस भी आ जाएगा। इंसान का अस्तित्व अगर खत्म हो गया तो क्या ज्ञान आ जाएगा? ऑब्वियसली बात है, जो सामने व्यक्ति बैठा है सीनियर, वो शांत होगा एकदम, वो कुछ नहीं बोल सकता। क्यों? निरुत्तर करने वाली परिस्थिति है ये, निरुत्तर, आंसरलेस, उत्तर है ही नहीं अब।
ऐसा ही हुआ वेस्टर्न वर्ल्ड के अंदर, पाश्चात्य जगत के अंदर ऐसा ही हुआ। जब वहां पर अचानक से किसी ने ये कहा कि इंसान के अस्तित्व का क्या वैल्यू है, अभी तक हमने इंसान के अस्तित्व का कुछ किया ही नहीं, हमने अभी तक इंसान के एग्जिस्टेंस की कोई वैल्यूएशन ही नहीं दी, जबकि सबसे पहले आया इंसान का अस्तित्व, फिर आया ज्ञान। तो पूरा का पूरा पाश्चात्य जगत अचानक से बोल उठा, बात तो ठीक है, बात तो ठीक है। और इस विचारधारा का नाम हुआ कि ये विचारधारा, ये ideology completely based on the existence of human, मानव के अस्तित्व के ऊपर आधारित है, इसलिए इसका नाम डाला गया अस्तित्ववाद। ये इसके पीछे की कहानी कि ये ह्यूमन एग्जिस्टेंस पर बेस्ड थी, इसलिए इसका नाम डाला गया मानव अस्तित्ववाद। ठीक है, अब देखते हैं कि KIERKEGAARD क्या कहते हैं। KIERKEGAARD का जो अस्तित्ववाद है, थोड़ा सा स्क्रीन बड़ी कर रहा हूं, अगर आपको समस्या आए तो प्लीज एक बार मैं देख लेता हूं पहले। हाँ, बहुत ज्यादा बड़ा हो गया I think, अब भी थोड़ा सा बड़ा है। अब ठीक है। KIERKEGAARD का जो अस्तित्ववाद है वो देखते हैं अब हम। KIERKEGAARD का अस्तित्ववाद जिस वक्त सामने आया उस वक्त फिलोसफिकल वर्ल्ड के अंदर हीगल का जो आपका बौद्धिक चिंतन है, आपका साइकोलॉजिकल एनालिसिस का जो मेथड था, बुद्धि का जो चिंतन की प्रक्रियाएं हैं, वही कहीं ना कहीं हमेशा पढ़ा जाता था। हीगल के अलावा कोई ऐसा था ही नहीं जिसने इंसान की बुद्धि पर काम किया हो। वो कहता था कि बुद्धि सर्वोपरि है, इंसान की बुद्धि सर्वश्रेष्ठ है, यूनिक एक यूनिक क्रिएशन जो है इस प्रकृति का वो है इंसान की बुद्धि। तो लोगों ने कहा हीगल सबसे बड़ा है, हीगल सबसे बड़ा है। हीगल की बहुत बड़ी वैल्यू थी, लेकिन हीगल की कुंडली में जो सबसे बड़ा शनि आकर बैठा उसका नाम था KIERKEGAARD. लोग हीगल से बोर हो गए थे। लोगों ने कहा यार हीगल ठीक है, बुद्धि की तो बात कर रहा है, सही है, ठीक है, बुरा भी नहीं है तो ठीक है, सुन लेते हैं। KIERKEGAARD ने कहा नहीं, बुद्धि कहां से आई? साहब बुद्धि तो इंसान की है। इंसान कहां से आया? साहब इंसान को प्रकृति ने बनाया। तो सबसे पहले इंसान आया या बुद्धि आई? साहब वो तो इंसान ही आएगा ना पहले तो, that's it. तो फिर बुद्धिवाद क्यों, अस्तित्ववाद क्यों नहीं? लोगों ने कहा अरे यार ये क्या था, ये तो हमने कभी सोचा ही नहीं। KIERKEGAARD ने हीगल के वजूद के ऊपर एक क्वेश्चन मार्क लगा किया, एक क्वेश्चन मार्क।
और कहते हैं कि KIERKEGAARD की ये जो क्वेश्चन मार्क प्रोसेस था, इसने हीगल का जो अट्रैक्शन था वेस्टर्न फिलोसफी में उसे कम कर दिया। और इसीलिए लोगों ने कहा कि ये जो आइडियोलॉजी है, ये जो फिलॉसफी है, ये अचानक से पैदा हुई है और इसीलिए इसको आकस्मिक दर्शन कहने लगे लोग। सडनली आई है ये। तो अस्तित्ववाद का पूरा का पूरा फोकस रहता है ह्यूमन फ्रीडम, मानवीय स्वतंत्रता, मानव के कैरेक्टर का जो डेवलपमेंट है वो खुद इंसान कर सकता है। एक शॉर्ट ट्रिक बताता हूँ, चाहे आपको KIERKEGAARD आए, चाहे आपको सार्त्र आए, चाहे आपको नीत्शे आए, चाहे आपको हाइडेगर आए, हालांकि इतना एग्जाम में नहीं है आपके। एक बात ध्यान रखिएगा, ये लोग केवल ह्यूमन एग्जिस्टेंस को मानते हैं, इसके अलावा किसी को नहीं मानते। भगवान नहीं मानते, स्वर्ग नर्क नहीं मानते, कोई हाइपोथेसिस नहीं मानते, किसी प्रकार की कल्पनाएं नहीं मानते, अंधविश्वास नहीं मानते। तो किसको मानते हैं? इंसान के एग्जिस्टेंस को, इंसान के अस्तित्व को, इंसान के वजूद को। इसके अलावा ना किसी को भी ना। इंपॉर्टेंट कौन है? ह्यूमन। भगवान को मान लूंगा तो क्या दिक्कत हो जाएगी? भगवान को मानने से इंसान सीमित हो जाता है, लिमिटेड हो जाता है। तो क्या किया जाए? भगवान को मत मानो, ओके, ठीक है। It means इन्होंने human development, basic human development के ऊपर काम किया। ये इनका प्लस पॉइंट भी था और ये माइनस पॉइंट भी था, प्लस भी था माइनस भी था। माइनस कैसे? फिलोसॉफी में एक्सट्रीम को कोई भी परमिशन नहीं है। फिलोसॉफी में एक्सट्रीम कुछ नहीं होता, फिलोसॉफी में पॉसिबिलिटीज होती है। जिसके पास संभावना है दर्शन में वो आगे तक जाएगा। दर्शन में, फिलोसॉफी में जो एक्सट्रीम की बात कर गया कि मैं सबसे बेस्ट बात बता रहा हूं, इससे बेस्ट कुछ भी नहीं होता, वहीं से वो खत्म होना शुरू हो जाएगा। यही रीजन था ये अस्तित्ववाद एक टाइम बाद अचानक खत्म भी हो गया, अचानक खत्म हो गया। तो अगर एग्जिस्टेंस का क्वेश्चन आए, अगर अस्तित्ववाद का क्वेश्चन आए, तो उसमें यह बात ध्यान रखिएगा, इन्होंने केवल human development, human development, human development की बात करी और किसी की बात नहीं। KIERKEGAARD ने मानव को एक मूर्त व्यक्ति की संज्ञा दी है, मतलब पर्सनैलिटी विद फॉर्म। इस मूर्त सत्ता की व्याख्या हम अमूर्त प्रत्ययों के आधार पर नहीं कर सकते। फॉर्मलेस जितने भी आइडियाज हैं उनके बिहाफ पे आप ह्यूमन का कभी भी एक्सप्लेनेशन कर ही नहीं सकते। KIERKEGAARD कहते हैं इंसान एकमात्र एक ऐसी एंटिटी है इस अर्थ के ऊपर जिसका कंपैरिजन करना सबसे बड़ी बेवकूफी है। इसका कंपैरिजन हो ही नहीं सकता, ये इतना यूनिक है, ये अपने आप में यूनिक है।
KIERKEGAARD ने हीगल का बुद्धिवाद का, जिसको मैं कहूँ बुद्धिवाद ही कहूँ मैं इसको, या रैशनलिज्म कहूँ, बेसिकली बुद्धिवाद नहीं, इन्होंने हीगल का खंडन किया, हीगल को क्रिटिसाइज किया। ये कहते हैं कि बुद्धिवादी जो कंक्लूजन्स हैं, बुद्धिवादी जो डिस्कशंस हैं, वो हमें कहीं ना कहीं कंफ्यूज करते हैं, जबकि इंसान कंफ्यूज नहीं होना चाहिए। दूसरा, मानवीय सत्य की प्राप्ति के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि हम हमारे जो मेंटल एनालिसिस हैं वो हमें इस तरीके से गाइड करे कि ये ज्ञाता और ज्ञेय का जो द्वंद्व है उसको कहीं ना कहीं खत्म कर दे। मैं नॉलेज करने वाला हूँ, आपकी मुझे नॉलेज करनी है, मैं ज्ञाता हूँ, आप ज्ञेय हैं। ज्ञाता वो होता है जो नॉलेज सीकर जिसको हम कहते हैं, वो ज्ञान का भूखा है। ज्ञेय वो है जिस ऑब्जेक्ट का मुझे नॉलेज करना है। तो ज्ञाता और ज्ञेय का द्वंद्व समाप्त हो जाना चाहिए, तभी सत्य की प्राप्ति की जा सकती है। मछली समुद्र में रहकर अगर कहे कि पानी को मैं ढूंढ रही हूं, तो ये बेवकूफी है। मछली ही पानी है, पानी ही मछली है, ऑब्वियसली बात है। मैं कहूं कि मैं हवा को ढूंढ रहा हूं, हवा ही मैं हूं, मैं ही हवा है। पृथ्वी, अग्नि, जलवायु, आकाश, हवा मेरे अंदर भी है, हवा बाहर भी है। जब तक ज्ञान इस तरीके का नहीं हो जाएगा तब तक आप एक्सट्रीम ज्ञान को प्राप्त नहीं कर सकते हैं। बुद्धिवादी जो है वो विश्व को बुद्धि की अभिव्यक्ति कहते हैं कि ये बेसिकली एक एक्सप्रेशन ऑफ माइंड कह सकते हैं हम इसको। KIERKEGAARD ने कहा कि यहाँ मानव के स्वतंत्र प्रयत्न का कोई स्थान ही नहीं रहा। स्वतंत्र प्रयत्न, बुद्धि ने सोचा कि ऐसा होना चाहिए। बुद्धि के अंदर पहले से प्री एस्टेब्लिश्ड हार्मोनी जिसको हम कहते हैं, पूर्व स्थापित सामंजस्य का नियम, इसके आधार पर सब कुछ बन गया। तो KIERKEGAARD कहते हैं अच्छा, तो अब जो इनोवेशन हो रहा है उसको आप इनोवेशन क्यों कह रहे हैं? वो तो पहले से बुद्धि में था, वो इनोवेशन थोड़ी होगा, वो कोई खोज थोड़ी है, आविष्कार थोड़ी है। तो KIERKEGAARD कहते हैं जो मेरा इंडिविजुअल थिंकिंग है वो तो कहीं ना कहीं आपने डैमेज कर दिया, मेरे एग्जिस्टेंस पे आपने क्वेश्चन खड़ा कर दिया, ये मैं एक्सेप्ट नहीं करता। KIERKEGAARD ने कहा कि बुद्धिवाद जो है वो अमानवीयकरण, बेसिकली इनका कहना था कि बुद्धिवाद में आपने बुद्धि को, आपके माइंड को इतना सुपीरियर बना दिया कि ये इंसान के वजूद से भी बड़ा बन गया, और ऐसा करने से कहीं ना कहीं ह्यूमन फ्रीडम, मानवीय स्वतंत्रता खतरे में पड़ गई, जो कि गलत है। ये कंसेप्ट ही गलत है। KIERKEGAARD इस कंसेप्ट के बिल्कुल खिलाफ थे, क्योंकि इनका कहना था इंसान वही सक्षम है, वही सफल है, वही कैपेबल है, वही फ्री है जो कंप्लीट फ्री हो। इनर और आउटर दोनों वर्ल्ड के अंदर जो कंप्लीट फ्रीडम को कहीं ना कहीं फील करेगा वही रियल में इंसान कहलाएगा, अदरवाइज इंसान नहीं है।
KIERKEGAARD के दर्शन का महत्व ये रहा कि इन्होंने मानव की स्वतंत्रता के ऊपर बहुत ज्यादा जोर दिया। इसी क्रम में हम इनके संकल्प की स्वतंत्रता पर चर्चा कर सकते हैं, फ्रीडम ऑफ will. संकल्प की स्वतंत्रता क्या है? संकल्प की स्वतंत्रता एक ऐसा सब्जेक्ट है जिस पर सभी अस्तित्ववादी कहीं ना कहीं एग्री हैं। यह माना गया कि मानव का होना ही स्वतंत्रता की सबसे पहली और सबसे आखिरी शर्त है। अर्थात मानव एक ऐसी सत्ता है जो बचपन से मृत्यु तक स्वतंत्रता का भोग करता है, इसलिए मानव इस ग्रह के ऊपर यूनिक है। प्रकृति ने किसी भी दूसरे जीव को इतनी फ्रीडम नहीं दी है। It means ये सांप का एक बच्चा है, ये सांप बड़ा हो गया और ये सांप बूढ़ा हो गया जब उसको मरना था और वो सांप ही मर गया। It means सांप की कहानी सांप के ऊपर जाकर सांप के ऊपर खत्म हो गई। प्रकृति के अंदर एक कॉमन एक फेनोमेना है, गाय का बच्चा पैदा हुआ, वो गाय ही पैदा हुआ, गाय ही बड़ा हुआ, गाय ही मर गया। अगर वो सांड पैदा हुआ तो सांड रहा, सांड रहा, सांड मर गया। लेकिन इंसान के साथ प्रकृति ने ऐसा कोई रिलेशन नहीं रखा। प्रकृति ने इंसान के साथ रिलेशन रखा। हमने एक, आपको याद हो तो हमने पीछे पढ़ा था एक कंसेप्ट, हाँ, इंटेलेकी। एक इंसान है, ये एक इंसान है, इसको इतनी फ्रीडम है, ये चाहे तो राक्षस बन जाए, ये चाहे तो बुद्ध बन जाए, ये चाहे जैसा है वैसा मर जाए, लेकिन इसके इतनी फ्रीडम है, इसके पास इसकी इतनी फ्रीडम ऑफ will है, चाहे तो ये एक्सट्रीम नेगेटिव बन जाए, चाहे तो एक्सट्रीम पॉजिटिव बन जाए, चाहे तो ये जैसा है वैसा ही रहे। लेकिन ऐसी पॉसिबिलिटी, ऐसी संभावना, ऐसी स्वतंत्रता, ऐसी फ्रीडम जिसको हम कहें, इंसान के अलावा किसी को नहीं दी। और यही है इंसान की फ्रीडम ऑफ will, संकल्प की स्वतंत्रता। मानव अगर किसी चीज का संकल्प कर ले तो वो उस संकल्प को पूरा कर सकता है। क्यों? क्योंकि मानव को ये संकल्प करने के लिए नेचर ने एक स्वतंत्रता दी है। इस प्रकार हमें मानव अस्तित्व की तीन अलग अलग स्थितियां दिखाई देती है। एक जिसके अंदर वो कहीं ना कहीं सुख ढूंढता है, हेडोनिज्म ढूंढता है। दूसरी जहां वो एथिक्स ढूंढता है। तीसरा वो धर्म ढूंढता है। KIERKEGAARD कहते हैं व्यक्ति अपने जीवन में इनमें से किसी एक को ही स्वीकार कर सकता है। या तो वो सुख ढूंढेगा जैसे चार्वाक, या वो नीति ढूंढेगा कि मैं नीति के हिसाब से काम करूं जैसे जैन दर्शन, जैसे वेदांत दर्शन, या वो केवल धर्म ढूंढेगा कि धर्म जीवन ही सर्वोपरि, धर्म से बड़ा कुछ नहीं होता। बहुत सारे एग्जाम्पल आपको ऐसे मिल जाएंगे, मीमांसा मिल जाएगा, वेदांत में ही बहुत सारे मिल जाएंगे, बुद्ध दर्शन में बहुत सारे मिल जाएंगे। ठीक है, तो यदि कोई सुखमूलक सिद्धांत को स्वीकार करता है तो वह अपनी पूरी उम्र सुख की ही कामना करेगा और इसी की प्राप्ति के लिए काम करता रहेगा। उसके जीवन में नैतिकता और धर्म का प्रभाव होगा लेकिन कम दिखाई देगा।
ऑब्वियसली बात है, इसको आप इस तरीके से समझ सकते हैं। अगर इन तीनों का टोटल 100 होता है तो यहाँ पर फिक्स है, एक 50 के रेशो में रहेगा, रिमेनिंग दो 25 25 के रेशो में ही रहेंगे। अगर इसको मैं उल्टा कर दूं, इसको 50 कर दूं तो ये 25 और ये 25। अगर मैं इसको उल्टा कर दूं, ये 50 तो ये 25 और ये 25। अगर मुझे सुख चाहिए तो नीति और धर्म तो मेरे जीवन में है, लेकिन ये सुख के जितना इम्पोर्टेंट नहीं है। एक चोर केवल अपने जीवन में सुख प्राप्त करना चाहता है, एक बड़ा गैम्बलर, जुआरी, सट्टेबाज, वो सुख प्राप्त करना चाहता है। नीति तो उसके जीवन में है, वो अपने आदमी को नहीं ठगेगा, अपने घर के अंदर डाका नहीं डालेगा, नीति तो है। धर्म भी उसके जीवन में है, जिसको भगवान को मानता है, जिस गुरु को मानता है वो मानेगा, उसके घर में चोरी नहीं करेगा, लेकिन फिर भी चोरी तो करेगा। ठीक है, यही आपके KIERKEGAARD समझाना चाहते हैं। जब वो धर्ममूलक सिद्धांत की बात करेगा तो यहाँ पर वर्तमान और भविष्य ईश्वर के ऊपर छोड़ देगा और अंतःकरण के आधार पर कार्य करने लग जाएगा। लेकिन वही बात है, वहां पर नैतिकता और सुख अब कम हो जाएंगे। सत्य आत्मनिष्ठ है। यहाँ सत्य का अर्थ है ऐसे सत्य जिनका संबंध आपके परम सुख से है, मोक्ष से, भक्ति से, प्रेम से। हमें व्यवहारिक ज्ञान की प्राप्ति विषयों के वस्तुनिष्ठ अध्ययन से ही प्राप्त हो सकती है तथा इसी कारण इनके बारे में हम अवधारणा का निर्माण कर सकते हैं। लेकिन यहाँ जिस सत्य की बात की जा रही है वह वस्तुनिष्ठ नहीं है, वस्तु से संबंधित नहीं है तथा इनके बारे में हम अवधारणा का निर्माण भी नहीं कर सकते। ये आत्मनिष्ठ है, मेरी आत्मा के हिसाब से ही चलता है, मेरी आत्मा से जुड़ा हुआ है, वस्तुओं से जुड़ा हुआ नहीं है। सुख वस्तुनिष्ठ नहीं है, आत्मनिष्ठ है। किसी को भूखे होने पर खुशी मिलती है, किसी का पेट भरा हो तो भी उसे खुशी नहीं मिलती। ये वस्तुनिष्ठ चीजें नहीं है। कोई सूखा चावल खाकर खुश है तो कोई बने हुए चावल को पाकर भी खुश नहीं है। अगर खुशी चावल में होती तो जिसके पास अच्छा चावल है वो ज्यादा खुश होता, जिसके पास कम कच्चा चावल है वो कम खुश होता। लेकिन ये खुशी, ये आनंद, ये सुख वस्तु से संबंधित नहीं है, आत्मा से संबंधित है। मैं नहीं कह रहा हूं, KIERKEGAARD कह रहा है। यदि हम परम सुख को वस्तुओं से जोड़कर वस्तुनिष्ठ माने तो इससे एक वस्तुनिष्ठ अनिश्चितता, कंफ्यूजन वाली कंडीशन पैदा हो जाएगी। हो सकता है ये कंफ्यूजन जानने की जिज्ञासा को और तीव्र कर दे और ये जिज्ञासा ही ज्ञान प्राप्ति का एक कारण बन जाए। सत हमारे अंत में घटित होता है, हमारे अंदर ही घटना होती है, बाहर कुछ नहीं है सत्य। हालांकि KIERKEGAARD का क्रिटिसाइज भी हुआ, क्रिटिसिज्म भी हुआ इनका। यहाँ सत्य व सत्य की अलग अलग व्याख्या की गई है जो संभव नहीं है। भाषा दर्शन में यह माना जाता है कि सत्य प्रतिज्ञप्तियों की विशेषता है, जबकि KIERKEGAARD ने सत्य का ऐसा कोई प्रयोग किया ही नहीं।
KIERKEGAARD छोटे से फिलोसोफर हैं, ज्यादा बड़े नहीं हैं। पूरे KIERKEGAARD हो गए। अब मैं एक बार समरी बता देता हूं KIERKEGAARD की, KIERKEGAARD को किस प्रकार से पढ़ा जाए। <clears throat> Sartre को जब आप पढ़ेंगे, नीत्से को जब आप पढ़ेंगे तो आपको ज्यादा अच्छा लगेगा। KIERKEGAARD अपने आप में एक यूनिक पर्सनैलिटी है। KIERKEGAARD ने आपको समझाया कि ह्यूमन एग्जिस्टेंस कितना ज़रूरी है, मानव का अस्तित्व कितना ज़रूरी है। इनका जो कंसेप्ट है फ्रीडम ऑफ will, संकल्प की स्वतंत्रता। KIERKEGAARD कहते हैं कि हमने इंसान के संकल्प की स्वतंत्रता को ख़त्म कर दिया, हमने इंसान की फ्रीडम ऑफ will को ख़त्म कर दिया। ये सबसे बड़ी गलती है हमारी। फ्रीडम ऑफ will को आप ख़त्म नहीं किएगा। फ्रीडम ऑफ will को अगर आप ख़त्म कर देंगे तो कहीं ना कहीं इंसान का सर्वाइवल ख़त्म हो जाएगा। आज मेरी will power है, मेरी ये will power है कि मैं चाहूँ तो बहुत बड़ा ज्ञानी बन जाऊँ। आज ये मेरी will power है, मैं चाहूँ तो बहुत बड़ा चोर बन जाऊँ। ये मेरी will power है, मैं चाहूँ तो बहुत बड़ा IAS officer बन जाऊँ। ये मेरी will power है, मैं चाहूँ तो एक बिहार के अंदर बड़ी पोस्ट के ऊपर कार्यरत व्यक्ति बन जाऊं। बट अगर मेरी इस विल की फ्रीडम को ख़त्म कर दिया गया, एक मैं आपसे कहूं कि भैया सुनो, आप सभी को स्टेट पीसीएस नहीं, आप सभी को IAS बनना है। कहेंगे यार ये कैसे पॉसिबल है, हमें तो नहीं बनना। ना ना, आपसे पूछा नहीं गया है, आपको बताया गया है IAS officer बनना है। तो क्या ये पॉसिबल है? नहीं। फ्रीडम ऑफ will मतलब मुझे मेरी लाइफ में क्या डिसीजन लेने हैं, ये किसी के प्रेशर में आकर नहीं, मेरी फ्रीडम है, मुझे जो अच्छा लगेगा मैं वो डिसीजन लूंगा। ये है फ्रीडम ऑफ will. और जब तक फ्रीडम ऑफ will किसी के अंदर नहीं आएगा तब तक वो रियल डेफिनेशन के अंदर इंसान नहीं कहला सकता। तो ये है आपके KIERKEGAARD. कल एक और फिलोसफर, हो सकता है कल लाइव हो, तो तब तक धन्यवाद। वैसे 1 तारीख से लाइव होगा, कल का मैं नहीं कह सकता, बट धन्यवाद।